आजकल की बात करें तो हम मेंसे जादतर लोगों की इम्मुनिटी डाउन होती जा रही है तो कहते हैं न कि पहले के जमाने के लोग बहुत स्ट्रॉंग हुआ करते थे आजकल के यूथ में वो बात कहा ऐसा क्यों कहते हैं इसके बहुत सारे रिजन्स है लेकिन उनमें से एक स्ट्रॉंग रिजन है हमारा शेड्डूल अब मैं जो बात कहने जा रहा हूँ न ध्यान से सुनना और समझना और हमेशा के लिए आत रखना mentally, physically, financially कैसे शौट में समझाता हूँ आजकल जैसे हमारे लाइस्टा लेना हमारा शेडूल बहुत डिस्टर्ब रहता है हम कभी भी खाते हैं, कभी भी सोते हैं, कभी भी कुछ भी करते हैं और इसी वज़े से हम कभी भी हमारी पूरी ताकत का यूज नहीं कर पाते हैं ना यहां से, ना यहां से, कहीं से नहीं कर पाते हैं आप सब में आयुरुएद का नाम तो सुनाई होगा, obviously पांच हजार से जादा साल पूरा ना है आयुरुएद, हमारी संस्कृति से जुड़ा हुआ है भाई हम लोगों की emotional, physical और mental growth का दुसरा नाम है आयुरुएद, ऐसा कहेंगे तब भी कुछ गलत नहीं है अब मैं आपको कुछ ऐसे facts बताऊंगा हमारी body के बारे में, जिनको जानकर आप चौक जाओगे और ध्यान से सुनना और याद रखना इसको भी क्योंकि इससे भी आपके बहुत सारे problems ऐसे खतम हो सकते हैं हम सब की body का एक natural rhythm होता है, अगर हम लोगों का schedule इस rhythm के हिसाब से चलता है, तो हमारी जिनकी बदल सकती है सब कुछ limit में रहता है, control में रहता है, इस rhythm को कहते है, circadian rhythm और यही rhythm हमारी body को direction देता है, कि कब क्या करना है, कब खाना है, कब digest करना है, कब सोना है हमारा blood pressure, metabolism, body temperature, सब कुछ हमारे शरीर के जो cells है, वो दिनके अलग-अलग timing के इसाब से अलग-अलग तरीके से काम करते है यसी कि रात को 2 बजे हम सबसे जादा गहरे नींद में होते है सुबा के 4 बजे हमारा body temperature जो है वो सबसे कम होता है सुबा पौने 7 बजे हमारा blood pressure सबसे जादा high होता है सुबा के 10 बजे तक हमारा body पूरी तरीके से alert हो जाता है दोपर के 2 बजे तक हमारा digestive system बहुत ही अच्छी तरीके से काम करता है proper working mood में होता है सुरियास्थ के बाद ये system धीरे-धीरे slow हो जाता है काम करना कम कर देता है रात को 9 बजे हमारा दिमाग melatonin release करना शुरू करता है 10 बजे तक हमारा digestive system almost rank ने के mood में होता है ये है इंसान की body का natural rhythm अगर हमारा schedule इससे अलग जाता है तब body confused हो जाती है confused हो जाती है मस छोटी मोटी गलतिया नहीं होती है बहुत बड़ी गड़बड होना शुरू हो जाता है क्योंकि उसको समझ में नहीं आता है कि हो क्या रहा है फिर होती है रोगों के शुरू आख पूरी body का दिमाग का balance खराब हो जाता है फिर BP, heart attack, brain strokes, diabetes पता दिक कितने सारे problem आजकल है दिन कम पड़ जाएगा तो इसमें center point क्या है गलती आपकी नहीं है गलती आपकी schedule की है फिर से कह रहा हूँ जो पहले कहा था अगर आप सिर्फ अपने schedule भी ठीक कर लोगे न यार तो आपकी life के 70-80% problem खतम हो जाएंगे एक book राकमेंड कर रहा हूँ Change your schedule, change your life पढ़ना इसको बहुत अच्छी book है अगर पढ़ने का वाक्त नहीं है तो कुको एफ हम पर इसकी book summary आ चुकी है हिंदी में आसान बाशा में सुन सकते हैं मैंने आपको जो कुछ भी बताया अभी वो सारी बाते इस किताब में हैं बलकि बहुत detail में explain किया हुआ है कि आपका खराब schedule आपकी life को किस हद तक खराब करता है उसको किस तरगे से आप change कर सकते हैं किसी और से प्यार करो ना करो खुद से प्यार जरूर से करना लोग self love का मतलब भूल चुके है खुद का ख्याल कोई रखता ही नहीं अपनी body का दिमाग का किसी को कुछ नहीं पड़ी है बस बाहर व्यार करो उसमें सब सही है खाने का मतलब यह है कि बाहर प्यार करो प्राब्लम नहीं है लेकिन खुद से भी प्यार करो मेरे भाई anyway कुको अफेम की साल पर की सब्सक्रिप्शन के फीज है 3.99 रूपीज लेकिन अगर आप self love 50 कुपॉन कोड यूज करोगे तो आपको 50% off मिल जाएगा यान कि 1.99 रूपीज में आप साल भर के लिए ऐसी बहुत सारे अच्छी किताबे सुन सकते हो यह कुपॉन कोड आप 15 फरवरी तक ही उसकर सकते हो कुको अफेम पर और भी बहुत सारे किताबे बुक समरीज, पॉड़कास्ट, कोर्सिस वाजिरा है जिसा आपको पहने से पता ही है कि हम हर हफ्ते एक अच्छी किताब को रेकमेंड करते है और हाँ आप जितनी किताब पूरी कर चुके हो आपका रिव्यू कमेंड में देते हैं रहना एनिवे, उक वाफेम का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है हम मिलते हैं बहुत जल देखने वीडियो के साथ एकने सब्जेक के साथ बाइ टेकर एंड जाए है